नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर और एक और लेटेस्ट अपडेट है शिक्षक भर्ती 2019 को लेकर। पहले क्या कहा जा रहा था कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ वैकेंसीज आएंगी, लेकिन अब ये खबर निकल के आ रही है कि तिरानवे हज़ार हो सकती है पदों की संख्या। हाँ फ्रेंड्स, तिरानवे हज़ार, इसका मतलब पद बहुत बढ़ने वाले हैं और टीईटी का परिणाम इस हिसाब से नहीं आएगा, शायद पंद्रह से बीस परसेंट रिजल्ट रहेगा अगर आया तो। तो इसका मतलब यह है कि कंपटीशन बहुत कम है पदों पर। देख लेते हैं, बेसिक शिक्षा परिषद के सूत्रों का कहना है कि पदों की संख्या तिरानवे हज़ार तक हो सकती है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट की ओर से शिक्षा मित्रों का शिक्षकों के पदों पर हुआ समायोजन निरस्त किए जाने के बाद प्रदेश सरकार ने शिक्षा मित्रों से खाली हुए एक लाख सैंतीस हज़ार पदों को शिक्षक भर्ती के जरिए भरने की घोषणा की थी। सरकार की ओर से पहली किस्त अड़सठ हज़ार पाँच सौ पदों के लिए मई दो हज़ार अठारह में परीक्षा कराई गई थी। इसमें इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन पदों पर ही भर्ती पूरी हो सकी, शेष पद खाली रह गए हैं। बाकी के जो शेष बचे पद हो सकता है कि इसमें जुड़ जाए और पदों की संख्या तिरानवे हज़ार हो जाए। तो कंपटीशन बहुत कम रहने वाला है। जो लोग शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, टेट क्वालिफाई कर चुके हैं या सी टेट अभी देने वाले हैं, हो सकता है उसके बाद भर्ती आए, तो आप उम्मीद ना छोड़िए और तैयारी करते रहिए। ज़िंदगी आसान होने के लिए बस एक परीक्षा बाकी है, लगे रहिए फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।